चलिए मान लीजिए आप घर पर बैठे हैं, अब घर पर बैठकर कौन बात नहीं करता, आप भी बात कर रहे हैं। अब आपके घर के दरवाजे पर कोई इंसान आया और उसने आपकी ये सारी बातें सुन ली और ये सारी बातें उसने अलग-अलग जगह पर बता दी। अच्छा, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। आप मेट्रो में बैठे हैं, आप अपना फोन यूज कर रहे हैं। अब आपके साथ में जो भी इंसान बैठा है वो आपके फोन को देख रहा है। अब आप उसको क्या कहते हो? आप उसको यही कहोगे कि जनाब देखिए मेरे पास राइट टू प्राइवेसी है, मेरा फोन मत देखिए और आप मेरी प्राइवेसी को ब्रीच कर रहे हैं। इतनी छोटी-छोटी बातों पर हम क्या करने लग जाते हैं, अपना राइट टू प्राइवेसी को अ, बोलने लग जाते हैं, व्याख्यान करने लग जाते हैं कि सर मेरा जो राइट टू प्राइवेसी है उसको ब्रीच मत कीजिए। लेकिन वहीं अगर गवर्नमेंट क्या करते, कर, अगर गवर्नमेंट कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स बना दे जिससे आपको खुद भी पता नहीं चल रहा कि जो आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो गवर्नमेंट के पास है, कहीं ना कहीं आप ध्यान नहीं दे रहे हो। जैसे वहीं आधार कार्ड, अब आधार कार्ड आपका पूरा बायोमेट्रिक सिस्टम लेकर चलता है, आपका जो अंगूठा है वो आधार कार्ड पे छपा हुआ है, आपका फोन नंबर, अब तो आप फोन नंबर भी अपना आधार कार्ड के साथ लिंक करते हैं और वही फोन नंबर हमारा अलग-अलग वेबसाइट्स पर, हमारे गूगल अकाउंट पर वो फोन नंबर है, हमारे बैंक अकाउंट्स में वही फोन नंबर है। तो आपको ये नहीं रियलाइज हो रहा कि देखिए हमारा वही फोन नंबर कहाँ कहाँ जा रहा है। मतलब वो गवर्नमेंट के पास हमारा फोन नंबर है, हमारा बैंक अकाउंट्स की डिटेल गवर्नमेंट के पास है, किस तरह से हमारी एक पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी गवर्नमेंट के पास पहुँच चुकी है। तो इसी के रिगार्डिंग आज हम चर्चा करने वाले हैं। बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट हमारी आई थी, that is Aadhar Case, और उसी केस के रिगार्डिंग आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो hello everyone, welcome to StudyIQ. My name is Shikha Puri and in this session we will discuss about the landmark judgment of India, that is Aadhar case. और अगर केस का नाम के बारे में बात करें तो justice K.S. Puttaswamy retired versus union of India, ये जजमेंट का नाम है, ये केस का नाम है। तो चलिए आइए बात करते हैं। ये सब चर्चा करने से पहले guys, if you want to connect with me through any social media platform तो आप कनेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं, ट्विटर के, ट्विटर के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं, लिंक्डइन के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं। और गाइज जो आपको पीडीएफ है वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी, राइट। चलिए अब बात है 2018 की, ईयर 2018 बेंच स्ट्रेंथ। बेंच स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है कि इन जजेस ने, इतने नंबर ऑफ जजेस ने क्या किया, एक जजमेंट दी है। और यहाँ पर कितने नंबर ऑफ जजेस थे जिन्होंने जजमेंट दी थी? फाइव, पाँच जजेस बैठे थे एंड उनका नाम क्या है? The then chief justice of India Dipak Misra, honourable justice A K Sikri, honourable justice Ashok Bhushan, honourable justice A M Khanwilkar and honourable justice D Y Chandrachud की जजमेंट जनाब। और साइटेशन की बात करें तो 2019 volume 1 supreme court cases page number 1।
इस जजमेंट में बात मैंने आपको बता दी, मुद्दा मैंने आपको बता दिया कि क्या हुआ था, बट और भी अगर हम बात करें तो देखिए एजेंट्स ऑफ प्राइवेसी के, एस्पेक्ट ऑफ प्राइवेसी के बारे में यहाँ पर बात हुई थी, इंफॉर्मेशनल प्राइवेसी, डिग्निटी के बारे में बात हुई थी यहाँ पर, और भी बहुत ज्यादा चर्चा हुई थी इस केस के रिगार्डिंग। और केस की जजमेंट जो 2018 में आती है, ड्यूरिंग सितंबर में आती है ये जजमेंट, राइट। देखिए अब बात करते हैं सबसे पहले, अब जजमेंट को पढ़ने से पहले, बिकॉज जजमेंट किस रिगार्डिंग जो है वो बात कर रही है, जजमेंट बात करिए Aadhar Case के रिगार्डिंग, आधार के बारे में। अब हमें सबसे पहले ये तो पता होना चाहिए ना जनाब कि आधार होता क्या है। I think कि अब 90 परसेंट, 90 से ज्यादा ही परसेंट आई थिंक सबके पास आधार कार्ड होगा, ठीक है, सबके पास पिक्चर होगी आधार कार्ड की। इस स्लाइड के पीछे भी आपको थोड़ी ब्लर सी इमेज दिख रही होगी आधार कार्ड की, वही हमारा एक आधार कार्ड होता है, ठीक है। देखिए क्या लिखा गया है, Aadhaar which was introduced in Rajya Sabha in December 2010, December 2010 में राज्यसभा में जो है वो आधार जो है इंट्रोड्यूस किया गया था by National Identification Authority of India bill is a 12 digit unique identification number. एक 12 डिजिट यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है जो क्या कर दिया गया है, अब तो बहुत जगह मैंडेटरी कर गया, कर दिया गया है कि आधार कार्ड होगा तो ठीक है, एक ऐसा नंबर जो आपकी आइडेंटिटी को रिवील कर देता है, ठीक है, issued to the citizens of India by the central government. The issuance and management of Aadhaar come under the authority of Unique Identification Authority of India, that is UIDAI. मतलब ये जो आधार कार्ड का मैनेजमेंट था, ये जो आधार कार्ड का इश्यूएंस था, वो किस अथॉरिटी ने अपने हिस्से लिया, वो किस अथॉरिटी ने लिया, Unique Identification Authority of India UIDAI, ठीक है। अब देखिए अब क्या कहा गया है कि in order to apply for the card a resident must submit their biometric data, data which include, अब बायोमेट्रिक डाटा में क्या आपका इंक्लूड होगा, स्कैन ऑफ देयर फिंगरप्रिंट्स। हमारे फिंगरप्रिंट्स, आपने जब भी अपना आधार कार्ड बनवाया होगा तो आपने देखा होगा एक मशीन थी और मशीन में उसमें आपने अपने जो फिंगर्स हैं वो डाले थे, तो आपके फिंगर प्रिंट्स जो हैं वो चले गए, वो गवर्नमेंट के पास पहुंच चुके हैं, ठीक है, उसका स्कैन वहां पर जा चुका है। आपके रेटिनाज, आप जो एक एक और मशीन आई होगी जिसमें आपने देखा होगा कि जो आपकी आईज है वो आपकी रखी गई होंगी, ऐसे आपका जो फेस है वो रखा गया होगा, तो वो आपका रेटिनाज की इमेज जा चुकी है। तो ये सारी जो है वो बायोमेट्रिक देनी पड़ती है for Aadhaar card, Aadhaar card को बनवाने के लिए। The UIDAI is responsible for storing the data in a centralized database. जो UIDAI जो अथॉरिटी है वो क्या है, वो रिस्पॉन्सिबल है जो ये सारा का सारा डाटा है वो मैनेज करती है, इसको स्टोर करती है।
चलिए ठीक है, गवर्नमेंट ने आधार कार्ड भी बना दिया, आपका जो बायोमेट्रिक सिस्टम है वो भी बना दिया, एक तरह से ये आपको आइडेंटिफिकेशन नंबर भी मिल चुका है। मतलब बहुत ज्यादा चीजें अगर हम देखें तो बहुत ईजी भी हो गया हुआ है कि मतलब आप आधार कार्ड नंबर डालें और आप हर चीज के साथ अटैच हो जाते हैं, आपका बैंक अकाउंट उसके साथ कनेक्ट हो जाता है। आप अलग अलग साइट्स पे जो भी आप कई बार क्या करते हैं, आप कनेक्ट करते हैं उनके साथ, तो आपका बस क्या होता है, आधार कार्ड का नंबर आप डाल देते हैं। यहाँ तक तो ओके, चलो चलिए ठीक था। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, गवर्नमेंट ने जो अलग-अलग स्कीम्स बनाती है गवर्नमेंट, जो हमारे ही वेलफेयर के लिए स्कीम्स हैं, देखिए जैसे सब्सिडीज है, और हम बात करेंगे, हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी स्कीम्स हैं जिनको मैंडेटरी कर दिया गया कि उन स्कीम्स के लिए क्या होगा, आधार कार्ड मैंडेटरी होगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये उठता है कि जब अलग-अलग स्कीम्स जो हमारे लिए ही है, जो आम जनता के लिए है, उसमें आधार कार्ड क्यों मेंटेन, मैंडेटरी किया जाए, वो तो बिना आधार कार्ड के आप दे दीजिए। और वो जो लिस्ट है, देखिए हम बात करेंगे, ये बात करें हम कौन सी ऐसी लिस्ट है, कौन सी ऐसी स्कीम्स है जिसमें आधार कार्ड मेंटेन किया गया था, वो सम ऑफ द जो lists are iron ore, limestone and beedi workers need Aadhaar to avail household subsidy. जो हमारे ये तीन वर्कर्स है, तीन कैटेगरी के workers, iron ore, limestone and beedi workers, इनको अगर कुछ भी इनको जो सब्सिडीज है, हाउस होल्ड, हाउस होल्ड से सब्सिडीज इनको अवेल हो रही थी, वो उसके लिए क्या मेंटेन था, उसके लिए आधार कार्ड इनको मस्ट कर दिया गया था, मैंडेटरी कर दिया गया था। जनानी सुरक्षा योजना, ये हमारी जनानी सुरक्षा योजना जो है उसके लिए आधार कार्ड जो था मैंडेटरी कर दिया गया था। Under the Ministry of Women and Child Development integrated child development services के रिगार्डिंग भी, उसके अंडर भी जो हमारा आधार कार्ड है उसको मैंडेटरी कर दिया गया था। गृह कल्याण केंद्र स्कीम के रिगार्डिंग भी हमारा जो आधार कार्ड है उसको मैंडेटरी कर दिया गया था। And for the purpose of financial support under national women development scheme, उसके अंडर भी क्या कर दिया गया था, आधार कार्ड जो है वो मैंडेटरी कर दिया गया था। ठीक है, तो ये जो अलग-अलग स्कीम्स है उसमें आधार कार्ड मैंडेटरी कर दिया गया। 2010 में इंट्रोड्यूस किया गया आधार कार्ड, और उसके बाद आते आते चलते चलते आगे क्या कर दिया, मैंडेटरी कर दिया गया। इवन डिफरेंट स्कीम्स के लिए भी कि आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, तभी आपको जो ये सब्सिडीज है, ये जो आपको मिल रही हैं चीजें थ्रू गवर्नमेंट की वेलफेयर स्कीम्स के थ्रू, आपको तभी मिलेंगी जब आपके पास आधार कार्ड होगा। अब बात आती है जनाब 2012 की। 2012 में हमारे retired justice honourable justice K S K S Puttaswamy क्या करते हैं, रिट पिटीशन फाइल करते हैं इन द सुप्रीम कोर्ट. कुछ बातों को उन्होंने चैलेंज किया और उसमें कौन सी बातें थी कि challenge the policy of government which made Aadhaar card mandatory for every individual and the plans of government to link biometric data ID of the citizens with various government schemes.
यहाँ पे फर्स्ट चीज यही आई कि देखिए गवर्नमेंट जो स्कीम्स है, जब मैंने अभी पहले भी आपसे बात की कि गवर्नमेंट स्कीम्स किसके लिए है, हमारे लिए ही है। अब उसके लिए आप क्या कर रहे हो, उसके लिए आप एक जो डॉक्यूमेंट है उसको मैंडेटरी कर दे रहे हो कि हाँ ये अगर मैंडेट ये डॉक्यूमेंट होगा तो क्या होगा, तो आपको ये स्कीम दी जाएगी। सेकंड पॉइंट क्या रखा गया, राइट टू प्राइवेसी के रिगार्डिंग, कि जो आधार कार्ड है वो हमारे राइट टू प्राइवेसी को क्या कर रहा है, ब्रीच कर रहा है। अब खुद ही देखिए कि आधार कार्ड के साथ क्या क्या लिंक नहीं है आज की डेट में। हमारा पैन कार्ड हमारा आधार कार्ड के लिंक के साथ लिंक है, बैंक अकाउंट्स हमारे आधार कार्ड के लिंक के साथ लिंक है, मतलब एवरी इंफॉर्मेशन देर जो हमारे गवर्नमेंट के पास है उसके पास हमारी एवरी इंफॉर्मेशन, हर इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड है। तो यहाँ पर यही बात आई, मुद्दा यही आया कि जो हमारा राइट टू प्राइवेसी है हर एक इंडिविजुअल को दिया गया है वो ब्रीच हो रहा है, गवर्नमेंट ही उसको ब्रीच कर रही है। तो यहाँ पर जब जजमेंट आई तो देखिए जजमेंट हमने ये बात कर ली कि फाइव जजेस बेंच जो है वो इस जजमेंट को डील कर रहा था। अब जजमेंट में डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज देखे गए, उन्हीं के बारे में हम बात करते हैं। तो फर्स्ट सिनेरियो क्या लिखा है कि the Supreme Court in the final judgment on Aadhaar upheld the validity of it and further stated that Aadhaar card, Aadhaar Act does not violate the right to privacy when a person agrees to share his biometric data. कि आधार जो है वो आपको आपके राइट टू प्राइवेसी को ब्रीच नहीं कर रहा, उसको नहीं तोड़ रहा। जब जब इंडिविजुअल खुद जाके क्या कर रहा है, अपना बायोमेट्रिक डाटा जो है वो दे रहा है गवर्नमेंट को। अब देखिए ज्यादातर लोग, इवन हम तो आजकल क्या करते हैं, हम तो अपना आधार कार्ड अमेंड करवाने के लिए लगे रहते हैं कि हम अपने आधार कार्ड में ये भी इंट्रोड्यूस कर देंगे, ये भी इंट्रोड्यूस कर दें, हम उसको लिंक करवा दें अपने फोन के साथ, हम इसको किसी और चीज के साथ लिंक करवा दें। तो व्हाट वी आर डूइंग, हम खुद अग्री कर रहे हैं इन चीजों के लिए, हमें कोई फोर्स तो नहीं कर रहा ना। Why? Because it is very convenient. अपनी कन्वीनियंस के लिए हम क्या कर रहे हैं, खुद ही चीजों के लिए अग्री कर रहे हैं। तो जब हम खुद चीजों के लिए अग्री कर रहे हैं तो वहां पर राइट टू प्राइवेसी ब्रीच होने का सवाल कैसे पैदा होता है? ठीक है, सेकंड बात क्या आई? सेकंड बात आई कि Aadhaar would be mandatory for the sake of filing of income tax returns and also for the allotment of PAN, that is permanent account number. कि जब भी परमानेंट अकाउंट नंबर को अलॉट किया जाएगा तब आधार कार्ड मेंटेन होगा, आपका ट्वेल्व डिजिट जो जो नंबर है वो उसमें डाला जाएगा। एंड जब इनकम टैक्स रिटर्न जब आप फाइल करते हैं उसके लिए भी आधार कार्ड मैंडेटरी होगा, ये जजमेंट में कहा गया। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करें कि ये कहा गया कि Aadhaar is no longer a requirement for the students appearing for CBSE, NEET and UGC exams. In addition to these, the court also held that schools are no longer allowed to seek Aadhaar for the purpose of admission. अब यहाँ पर यह भी कहा गया कि देखिए हर चीज में भी आधार को जो है मैंडेटरी करना वो पॉसिबल नहीं है और जरूरी भी नहीं है। अब देखिए अगर बच्चों के एडमिशन आप स्कूल में लेकर जाते हैं और वहां पर आपकी जो स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन है वो आपसे आधार कार्ड मांगता है, तो that is not mandatory, that thing is not mandatory. और जब आप अलग अलग एग्जाम्स भी देते हैं, स्टूडेंट्स exam देते हैं, जैसे सीबीएसई का exam हो गया, नीट का exam हो गया, यूजीसी एग्जाम्स हो गए, उनके लिए भी जो आधार कार्ड है वो मैंडेटरी नहीं है, ये हमारी जजमेंट में आया।
नेक्स्ट अगर हम पॉइंटर की बात करें तो यहाँ पर कहा गया availing of facilities from the welfare scheme brought by the government Aadhaar is must. ये बहुत बड़ा मुद्दा था, ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंटर था कि देखिए जो स्कीम्स कही गई है और अगर गवर्नमेंट आगे भी अगर स्कीम्स निकालती है और जिसमें आधार कार्ड अगर मस्ट कहती है कि आधार कार्ड होना चाहिए तो आधार कार्ड मस्ट है, वहां पर होना ही चाहिए, मैंडेटरी है ये चीज। अच्छा, इसका अगर एक और पहलू की बात करें, ये तो हमने पहलू की बात कर ली राइट टू प्राइवेसी के लिए, हमने ये भी बात कर ली कि देखिए जो स्कीम्स है वो हमारे लिए ही बनाई गई हैं तो उसमें हम एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट क्यों दें। बट एक अगर आप दस, दूसरे सिनेरियो की तरफ चलें तो देखिए आपको ये भी पता होगा कि इन स्कीम्स का कई बार बहुत ही नेगेटिव यूज भी किया जाता है। जिन लोगों को ये स्कीम्स नहीं भी जरूरत, मतलब देखिए ज्यादातर जो भी ये वेलफेयर स्कीम्स होती हैं वो पुअर पीपल के लिए होनी चाहिए, बट लेकिन कुछ जो अमीर अमीर लोग हैं, जो रिच पीपल है, वो भी इन, इन स्कीम्स का फायदा उठाने लग जाते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके पास एक पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट है जिसमें आपकी डिटेल्स है, जिसमें आपका पता है कि आपके बैंक अकाउंट में कितना पैसा है, तो कम से कम गवर्नमेंट को ये पता है ना कि यहाँ ये जो है वो इंसान पुअर है और ये इंसान रिच है, तो ये जो स्कीम है वो किसके लिए जानी चाहिए, पुअर पीपल के लिए जानी चाहिए या फिर रिच पीपल के लिए जानी चाहिए। तो एक डिफ्रेंशिएट हो जाएगा गवर्नमेंट के लिए भी, राइट। और जो स्कीम्स है उसका गलत तरीके से फायदा नहीं उठाया जाएगा। तो ये भी अगर पहलू की बात करें, देखिए बिकॉज मैंने हमेशा कहा है कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं जनाब, तो दोनों पहलू देखने की जरूरत होती है। तो यहाँ पर यही गवर्नमेंट ने कहा गया, गवर्नमेंट ने कहा कि देखिए ये मस्ट है जब भी कोई वेलफेयर स्कीम्स होंगी, गवर्नमेंट नहीं, आई एम सॉरी, जजमेंट पे यही बात की गई कि अगर कोई भी वेलफेयर स्कीम्स आती हैं तो उसके लिए हमारा जो आधार है that is a must document. Next अगर हम बात करें, नो प्राइवेट एंटिटी और company can now seek Aadhaar details from its employees. कि कोई भी, देखिए कोई भी कंपनी अगर अपने एम्प्लॉइज को क्या कर रही है, रिक्रूट कर रही है, अपॉइंट कर रही है, तो उसके लिए वो ऐसा नहीं मांगेगी कि आप अपना आधार कार्ड दीजिए, ये कोई मैंडेटरी नहीं है ये चीज, ठीक है, कि उनको बोलना ही पड़ेगा कि आप आधार कार्ड अगर नहीं दोगे हमें अपना तो आपको जो है हम अपॉइंट नहीं करेंगे, ऐसा नहीं होगा। कोई भी प्राइवेट एंटिटी और कंपनी नहीं करेगी ऐसा। बिकॉज पहले ऐसा क्या होने लग गया था कि जो प्राइवेट कंपनीज है वो भी अपने एम्प्लॉइज से क्या मांगने लगी थी, मैंडेटरी उन्होंने भी कर दिया था कि आपका आधार कार्ड होना ही चाहिए, राइट। नेक्स्ट अगर हम बात करें, no child should be denied of the governmental scheme if he or she does not have a Aadhaar. अब यहाँ पर चिल्ड्रन के बारे में बात की गई, चिल्ड्रन को एक्सेप्ट कर दिया गया, एक्सेप्शन में ले आए गए। हमने बात की, हमने बात की कि देखिए जो गवर्नमेंट वेलफेयर स्कीम्स है वो लोगों के लिए, नॉर्मल पीपल के लिए क्या होगा कि आधार कार्ड मस्ट होगा, लेकिन व्हाट अबाउट चिल्ड्रन? चिल्ड्रन तो क्या है, एक तो बच्चे तो क्या होते हैं, भगवान का रूप होते हैं। <laughs> तो देखिए बच्चों के लिए क्या कहा गया, चिल्ड्रन के लिए कहा गया कि उनके लिए कोई भी अगर गवर्नमेंट स्कीम आती है तो उनके लिए आधार जो है वो मैंडेटरी नहीं है, मस्ट नहीं है। ये यहाँ पर क्या कह, कह, यहाँ पर कह दिया गया जजमेंट में कि अगर उनके पास आधार नहीं है तो ऐसा नहीं होगा कि उनको वेलफेयर स्कीम में इंट्रोड्यूस नहीं किया जाएगा, उनको नहीं दी जाएगी, राइट। तो this were these were some of the things जो हमारी जजमेंट में कहा गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट, और ये जो हमारी सारी बातें जो हमने डिस्कस की हैं वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
अब बात करते हैं कंक्लूजन की। तो जब भी कोई भी जजमेंट होती है ना, मैं ये कंक्लूजन वाला पेज हमेशा आपके लिए छोड़ देती हूँ। आई ऑलवेज से कि ये क्वेश्चन मार्क है, मेरे लिए ये क्वेश्चन मार्क है, और you will give me the answer of this question कि क्या आप मुझे बताएंगे कि आधार कार्ड क्या आपकी राइट टू प्राइवेसी को ब्रीच कर रहा है। सेकंड, क्या आधार जो है कार्ड वो हमारी अलग अलग जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स निकलती हैं, क्या वो मैंडेटरी होना चाहिए हमारा आधार कार्ड जब भी ये स्कीम्स निकल रही हैं? तो अब हमने पहलू के, मैंने आपको अभी जब हमने जजमेंट को डिस्कस किया उसमें मैंने आपको अलग दोनों पहलू के बारे में बताया भी गया। You are going to become an officer. अब आपके पास सोच होनी चाहिए, आप कंक्लूड कीजिए कि क्या रहेगा आपके अकॉर्डिंग, आपके दिमाग के अकॉर्डिंग, आपकी सोच के अकॉर्डिंग कि क्या होना चाहिए। आधार कार्ड मस्ट कर देना चाहिए चीजों के लिए, या फिर आधार कार्ड पे रोक लगानी चाहिए, या फिर और भी अगर आपका कोई ओपिनियन है तो ठीक है। You guys give me the answer. तो I hope guys आपको ये जजमेंट पूरी की पूरी समझ में आ गई होगी। एक एक पॉइंटर के बारे में बहुत अच्छे से हमने बात की, हमने आधार कार्ड देख भी लिया कि क्या होता है। आज की अगर सिनेरियो में बात करें तो एवरीवन नोज कि क्या होता है एक तरह से आधार कार्ड, बट डेप्थ में आपको बातें पता नहीं होती। देखिए कई बातें ऐसी होती है जो मीडिया के थ्रू आप सुन लेते हो, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास कर लेते हो, लेकिन डेप्थ में नॉलेज नहीं होती है। और जब हम एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो डेप्थ में नॉलेज होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी जजमेंट के बारे में बात कर रहे हैं अपने exam में, तो उसके बारे में आपको नॉलेज बहुत ही ज़्यादा होती है, इंपॉर्टेंट होनी, राइट। तो इस तरह से हमने आज Aadhar Case के बारे में डिस्कस किया। अगर आप जो ये पूरी प्लेलिस्ट है, if you want to check it out, तो हमारे यूट्यूब चैनल पे ही पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जजमेंट की सीरीज को देख सकते हैं, राइट। तो I hope आपको ये सेशन बिल्कुल पसंद आया होगा, हर एक बात समझ में आई होगी। If you have any doubt, any query related to law, and if you want कि मैम प्लीज कोई और टॉपिक पढ़ा दीजिए लॉ से regarding, then please let me know, comment section आपका ही है, आप मुझे बता सकते हैं। तब तक thank you so much, अपना ध्यान रखिए, मेजरली अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। Thank you so much guys.